नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों, Vidya Sambal Yojana या फिर गेस्ट फैकल्टी की जो पद है उसकी एक और या यूँ कहें दो अपडेट्स आई हैं, एक Vidya Sambal Yojana की और एक गेस्ट फैकल्टी की, और उन दोनों के बारे में आज इस Video में लोग बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं प्रधानाचार्य राजकीय model public residential school Surpur Dungarpur की लेटेस्ट अपडेट है। देखिए जरा, श्रीमान आयुक्त जनजातीय क्षेत्रीय विकास विभाग उदयपुर के आदेश क्रमांक के तहत छः चार दो हज़ार इक्कीस और अठारह छः दो हज़ार इक्कीस के अनुसरण में स्थानीय विद्यालय में शिक्षण व्यवस्था सुचारू रूप से चलाने के लिए राजस्थान सरकार द्वारा Vidya Sambal Yojana के अंतर्गत गेस्ट फैकल्टी के रूप में अध्यापन कार्य कराने हेतु योग्यताधारी निजी अभ्यर्थी या फिर जो सेवानिवृत्त हैं, पैंसठ साल से कम हैं, साठ से ऊपर हैं तो सेवानिवृत्त हैं, और उनके लिए दो हज़ार इक्कीस बाईस के जो अपना सत्र है उसके लिए पदों पर निर्धारित योग्यताधारियों से आवेदन आमंत्रित किए गए। सबसे पहले प्राध्यापक एक ही पद के लिए विज्ञप्ति है। प्राध्यापक मीन्स लेक्चरर, अपने स्कूल लेक्चरर की बात हो रही है, और इंग्लिश विषय के जो अपने स्कूल लेक्चरर हैं उनके, क्यों आपको पता है साइंस, मैथ्स और इंग्लिश ये जो टफ सब्जेक्ट्स कहे जाते हैं, और इन्हीं के लिए जो है सरकार ने अनुमति दी है कि Vidya Sambal Yojana के अंतर्गत आप स्कूल में टीचर लगा सकते हो, चाहे रेजिडेंशियल स्कूल हो मतलब छात्रावास हो, और चाहे जो ऐसे दोस्तों थोड़े से निजी संस्थानों से जुड़े होते हैं, होते सरकारी स्कूल हैं और छात्रावास ही होते हैं, तो उनके लिए ये व्यवस्था की गई। और इसी के अंतर्गत ये विज्ञप्ति है दोस्तों, एम ए और बी एड चाहिए, और एम ए बी एड में आपके इंग्लिश सब्जेक्ट होना ज़रूरी है, और उसी के आधार पर ये आवेदन है। देखिए, आवेदन सादे कागज़ पर आवेदन मय स्व प्रति प्रमाणित दस्तावेज के साथ जो आपके फोटोकॉपीज होंगी, टेंथ की ट्वेल्थ की मार्कशीट है, प्रमाण पत्र है, फिर बी ए एम ए है, आपके बी एड है, उन सब की मार्कशीट है, उनके जो दोस्तों वापस डिग्रीज जो होती हैं वो साथ में ऐड होनी चाहिए, उनके नीचे आपके जो है स्वप्रमाणित मतलब सिग्नेचर होने चाहिए। आवेदन का चयन जो है, आवेदक का चयन न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के प्राप्तांकों के आधार पर होगा। तो जो आपके कोई यहाँ इंटरव्यू नहीं होगा, कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, खाली जो जैसे दो तीन लोग आ गए तो उनके टोटल ऑल ओवर मार्क्स का योग निकाला जाएगा, उसमें ज़्यादा जिसके हैं उसको इसमें ऐड कर लिया जाएगा। समस्त मामलों में चयन समिति का निर्णय जो है वो अंतिम होगा, इसमें आप कोई केस नहीं लगा सकते कि मेरा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ। अब रिक्त पद पर नियमित कार्मिक उपलब्ध होने पर गेस्ट फैकल्टी व्यवस्था स्वतः समाप्त हो जाएगी। तो बस एक सत्र के लिए ही है ये व्यवस्था, और इसमें लगभग तीस, पच्चीस, तीस, अट्ठाईस, तीस हज़ार लगभग पेमेंट है। एक कोई और Video मैंने आपको इस बारे में अपडेट भी दी थी और मैं पूरी कोशिश करूँगा उसका लिंक आपको आई बटन में दूँ। तो जो भी है, एक सरकारी नौकरी एक साल के लिए है, तो आप ये समझ सकते हैं। अब देखिए, दूसरी जो विज्ञप्ति है वो अपने ए पी एस यानी कि Army Public School जोधपुर की ओर से है। देखिए, सबसे पहले जो पद है इसमें पीजीटी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर, जो कि एक तरीके से फर्स्ट ग्रेड आप जिसको कह सकते हैं, केमिस्ट्री सब्जेक्ट का पोस्ट ग्रेजुएट एंड बीएड यानी कि एमएससी और बीएड चाहिए क्योंकि साइंस का सब्जेक्ट है केमिस्ट्री, पचास परसेंट मार्क्स के साथ, ठीक है।
अब दूसरा पीजीटी यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर चाहिए, फिजिकल एजुकेशन यानी कि पीटीआई चाहिए एक तरीके से, तो post graduate from a recognise university with fifty percent of marks, तो पीजी चाहिए पचास परसेंट मार्क्स, बीएड साथ में नहीं, बट हाँ आपके बीपीएड जो है होना ज़रूरी है, तो यहाँ लिखा नहीं बट होता है इसमें फिजिकल एजुकेशन के लिए। अब देखिए तीसरा जो पद है वो टीजीटी यानी कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए है। एक पीआरटी होता है प्राइमरी टीचर, वो थर्ड ग्रेड, ये सेकंड ग्रेड की तरह। तो ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के पास होना चाहिए बीएड फिफ्टी परसेंट मार्क्स और फिर साथ में ग्रेजुएशन होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ, और ग्रेजुएशन मतलब बीए बीएससी होना चाहिए, तो इंग्लिश सब्जेक्ट उसमें होना ज़रूरी है। फिर टीजीटी है कंप्यूटर साइंस का, तो बी टेक टेक्नोलॉजी में बैचलर होना चाहिए कंप्यूटर साइंस या बीएससी कंप्यूटर साइंस, क्योंकि एक विज्ञान है तो साइंस में होता है, टेक्नोलॉजी में भी होता है। और BSc with one year post graduation diploma in computer science, तो डीजी अपने जो है पीजीडीसीए या डीसीए जो होता है डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन या फिर post graduate diploma in computer education, तो उसमें दोस्तों जो है पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा चाहिए, तो पीजीडीसीए चाहिए एक साल वाला और बीएससी के साथ, और बीटेक है तो और अच्छी बात है, तो ये योग्यता चाहिए। अब देखिए अगला जो है वो फिर आपके जो लैब असिस्टेंट चाहिए साइंस लैब में, केमिस्ट्री की लैब है, तो टेंथ प्लस ट्वेल्थ टू यानी कि ट्वेल्थ का आपके जो है सर्टिफिकेट और जो है मार्कशीट होनी चाहिए पास में, और कंप्यूटर लिटरेचर अगर उसमें कंप्यूटर वाला कोई कोई सब्जेक्ट है विथ साइंस कंप्यूटर लिटरेचर तो वो और अच्छी बात है कंप्यूटर लिटरेट। तो दोस्तों अगला देखिए एलडीसी लोअर डिविजनल क्लर्क यानी कि आपके जो दोस्तों होते हैं लिपिक, उनकी एक पोस्ट है ग्रेजुएट और ten years of service as a clerk, तो एक्स सर्विसमैन है तो दस साल की सर्विस होनी चाहिए और ग्रेजुएशन तो चाहिए चाहिए, और कंप्यूटर स्किल जो है वो भी चाहिए साथ में कि आपको विंडोज़ टेन जो पीसी का अपना सॉफ्टवेयर है उसको दोस्तों चलाना आना चाहिए। साथ साथ ऑफिस जो है एमएस ऑफिस माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस जो है जिसमें वर्ड वगैरह सारे आते हैं आपके, पावर पॉइंट वगैरह ये सारी चीज़ें आती हैं जिसमें आप पूरी स्लाइड बनाते हो, तो वो सब आना चाहिए। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। और स्पीड बारह हज़ार की डिप्रेशन यानी कि ये आपकी गति होनी चाहिए लिखने की, और फिर अकाउंट्स तो बेसिक नॉलेज होना चाहिए। देखिए एज क्या है, तो एज है कम से कम मतलब चालीस से कम एज होनी चाहिए, फिर वो कितनी हो। और छठा जो सेक्शन है ये सिक्स नंबर एलडीसी वाला, तो इसमें क्योंकि दस साल का अनुभव भी जोड़ा गया है तो पैंतालीस साल तक एज हो सकती है, एक्स सर्विसमैन की पचपन साल तक एज हो सकती है। और देखिए for teacher below fifty seven years should have worked earlier are working and have put in at least five years of service in preceding ten years in respective applied category. तो पाँच से दस साल उनका अनुभव होना चाहिए जो सत्तावन साल तक के अगर कोई टीचर हैं कि सर मैंने और जगह ड्यूटी की है और जगह मेरा अनुभव है तो इसलिए मैं इतना बुज़ुर्ग हूँ और मुझे यहाँ पे जॉब दे दो। और फिर experienced staff will be preferred, तो जो एक्सपीरियंस्ड है अनुभवी है उनको यहाँ पे थोड़ी प्राथमिकता दी जाएगी। पे एंड अलाउंस की बात करें तो जैसा एपीएस का रूल होता है आपको पता है कॉन्ट्रैक्ट वाइज सैलरी होती है और अच्छी खासी सैलरी सीबीएसई लेवल की आप कह सकते हो। और एक अक्टूबर से बारह अक्टूबर तक आपके आवेदन का समय रहेगा। बारह अक्टूबर नौ से चौदह यानी कि दो बजे तक का रहेगा। कैश पेमेंट वहाँ सौ रुपये जमा कराने पड़ेंगे। फिर अगर आपका सिलेक्शन होता है तो फिर बिल्कुल एक साल की तनख्वाह आपकी है ही।
और लास्ट डेट ऑफ सबमिशन 12 अक्टूबर, जैसे मैंने बताया सवा दो बजे तक आप फॉर्म भर सकते हो और उसके बाद कोई फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। और इंटरव्यू, अब देखिए इंटरव्यू कब होगा, अब इसमें इंटरव्यू के माध्यम से है, न कि आपके जो टोटल ऑल ओवर अंक होते हैं, एकेडमिक रिकॉर्ड जो होता है उसके माध्यम से नहीं, इंटरव्यू लेके सारी चीज़ें होंगी। तो इंटरव्यू कब है, 14 अक्टूबर को है, 8 बजे के बाद आपका इंटरव्यू रहेगा। 14 मतलब 12 तारीख तक फॉर्म भरने का समय, इंटरव्यू जो है वो 8 बजे सुबह से शुरू हो जाएगा 14 अक्टूबर को। बाकी कोई क्वेरी चाहिए तो ये नंबर है आपके सामने, इस पर आप फ़ोन करके जानकारी ले लीजिएगा। बाकी दोस्तों जो भी गेस्ट फैकल्टी या कॉन्ट्रैक्ट बेसिस या Vidya Sambal Yojana की कोई भी अपडेट आती है तो मैं आप तक पहुंचा दूंगा वीडियोज़ और कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, नमस्कार।